तो एक दिल्ली गवर्नमेंट का स्कीम था जय भीम प्रतिभा विकास योजना, उसके थ्रू जो JEE की तैयारी करना चाहते हैं उनको फ्री कोचिंग्स दिया जाता था। मैं पहला एक ऐसा ड्रॉपर था जिसने ड्रॉप इसलिए लिया था कि वो JEE की तैयारी कर पाए। आधा गेम आपका JEE पे वहीं ख़त्म हो जाता है जब आप अपने आप को समझा लेते हो कि हाँ ठीक है हम कर लेंगे। और मेरी गलती ये हो गई कि मैंने मैथ्स को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दे दी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Manish उपाध्याय है और मैं द्वारका दिल्ली का रहने वाला हूँ। आज मैं आपके सामने अपनी JEE की जर्नी शेयर करने वाला हूँ और मेरी कहानी औरों से थोड़ा अलग होने वाली है, तो मैं आपको कहूँगा थोड़े ध्यान से सुनिएगा ताकि आप वो गलती ना दोहरा पाएँ। मेरी कहानी शुरू होती है दसवीं से। दसवीं तक जैसे सबके मम्मी पापा कहते हैं टेंथ कर लो फिर उसके बाद मौज ही मौज है। मैंने दसवीं में काफ़ी अच्छा स्कोर करा। उसके बाद पापा मम्मी ने कहा क्या लोगे, तो मेरे को साइंस में काफ़ी इंटरेस्ट था, तो मैंने सोचा अब साइंस ही लेते हैं। साइंस में मेरा स्कूल टेंथ तक था, टेंथ तक तो उसके बाद हमें दो ऑप्शन मिलते हैं अपने स्कूल की तरफ से, या तो आप सर्वोदय में चले जाओ या किसी और स्कूल में चले जाओ। तो मैं सर्वोदय में पी सी एम बी था, मेरे को बायो में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था, उसकी वजह से मैंने दूसरा स्कूल चूज़ किया पी सी एम वाला। 2020 यानी मेरी 11th क्लास, उस टाइम लॉकडाउन लग चुका था, सारी क्लासेस ऑनलाइन होती थी। जैसे मेरी क्लास 11 शुरू हुई, और शुरू शुरू में जोश था तो मैंने अपने आप से खुद से पढ़ना शुरू कर दिया, क्योंकि उस टाइम सारी स्कूल्स बंद थी, कोचिंग बंद थी, तो मैं उस टाइम पे कहीं जाके और किसी की हेल्प नहीं ले पा रहा था और ना मेरे पास फ़ोन था। तो मेरे पापा ने जब ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हुआ तो मेरे लिए एक टेन के का फ़ोन ख़रीद के दिया। पर जैसे ही जब मेरे हाथ में अपना खुद का फ़ोन आया, सोशल मीडिया, उसकी वजह से मैं काफ़ी डिस्ट्रैक्ट हुआ था 11th में, और लॉकडाउन होने की वजह से सिर्फ मेरा मिड टर्म का ही 11th का एग्ज़ाम हुआ था, उसी के बेस पे हमें 11th में पास कर दिया गया था। इसके बाद जैसे ही ट्वेल्थ आता है, ट्वेल्थ में मैंने सोचा था ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ूंगा। जैसे ही ट्वेल्थ आया स्टार्टिंग में, उस टाइम सी बी एस ई ने, ने दो टर्म कर दिए कि आपका हम टर्म वन एंड टर्म टू दोनों में बोर्ड एग्जाम्स लेंगे। टर्म वन में मेरी काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन थी, मैंने काफ़ी अच्छा स्कोर करा। पर जब टर्म टू हुआ, वहाँ पे आया मेरे लाइफ का टर्निंग पॉइंट। दिल्ली गवर्नमेंट ने एक स्कीम लाया बिजनेस ब्लास्टर, जिसके थ्रू अगर आप टॉप हंड्रेड टीम्स में आ जाते हैं तो आपको D T U, N S U T जैसे इंजीनियरिंग कॉलेज में फ्री में एडमिशन मिलेगा और सारी फीस भी गवर्नमेंट देगी। मुझे लगा काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है, शायद मैं इसकी वजह से JEE भी स्किप कर सकता हूँ। मैं उसके लिए मैंने अपने नौ टीममेट्स के साथ मिलके सेफ्टी गैजेट्स डिवाइस बनाए, जिसमें से पहला था वुमेन मोलेस्टेशन को रोकने के लिए, सेकंड था third eye for blind guys and third was fire alarm.
हमारा प्रोडक्ट 995 स्कूल में से टॉप थाउजेंड टीम्स में आ गया और टोटल टीम्स थी मोर देन 36,000। हमें इन्वेस्टर के सामने पिच करने का ऑप्शन मिला, हम गए। सबसे ज़्यादा इनपुट मेरी तरफ से था, परंतु मेरे टीम में से किसी को इंटरेस्ट नहीं था क्योंकि ये प्रोग्राम कंपलसरी था, इसलिए बाकी के वो आठ लोगों ने मेरे साथ ज्वाइन किया था। पर इन्वेस्टर ने ये कहा कि हमने मना, मना कर दिया कि आपके सिर्फ आप पे हम अपना पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते। तो इसमें काफ़ी इन चीज़ों को करने में मेरे ट्वेल्थ के दो तीन महीने और बर्बाद हो गए टर्म टू के बाद। जैसे मेरा बिज़नेस ब्लास्टर में ना होने के कारण मैं उस दिन घर पे आकर काफ़ी रोया था, परंतु फिर मैंने सोचा अब जो हुआ उसको साइड हटाते हैं और हमारा टर्म टू आ रहा है तो उस पर फोकस करते हैं। मैंने ट्वेल्थ में टर्म टू दिया, काफ़ी अच्छा स्कोर करा। ट्वेल्थ के बाद पापा ने बोला अब क्या करेगा, काफ़ी दोस्त है, कोई बीसीए कर रहा है, कोई बीएससी में सीयूईटी दे के एडमिशन ले रहा है। पर मुझे मेरे ट्वेल्थ में हमारे कंप्यूटर साइंस के टीचर थे डॉक्टर सुमित कुमार नागर, और वो एनआईटी कुरुक्षेत्र से पास आउट थे और बाद में उन्होंने पीएचडी भी करी हुई है कंप्यूटर साइंस में। और उन उनकी वजह से मुझे क्लास ट्वेल्थ में काफ़ी कंप्यूटर साइंस में इंटरेस्ट आया था। तो मुझे मैंने ये सोच लिया था इंजीनियरिंग करूँगा, पर करूँगा तो सिर्फ कंप्यूटर साइंस में ही करूँगा। और इस कारण से फिर ट्वेल्थ के जैसे मेरा ट्वेल्थ का बोर्ड ख़त्म हुआ, मेरी दादी जी की डेथ हो गई थी, उसकी वजह से दो तीन महीने हम गांव में रह गए थे। पर जब हम वापस आए तो मेरे JEE Preparation में थोड़ी लेट तो हो गई थी और मैं ड्रॉपर था। घर पे रहकर प्रिपरेशन मैंने शुरू कर दी, क्योंकि मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ, तो मैं अपने पापा को ये भी नहीं कह सकता कि पापा मेरे लिए कोचिंग दिलवा दो। और IIT JEE एक ऐसा गेम है जिसमें हम भीड़ में नहीं दौड़ सकते, हमें एक अंदर से खुद की आवाज़ आनी चाहिए कि हाँ मैं कर सकता हूँ, क्योंकि ये एक एंट्रेंस एग्ज़ाम इतना टफ है कि 16-17 साल के बच्चे पे वो कितना बर्डन, कितना प्रेशर ला देती है। और इसके बाद मैंने पापा से कोचिंग की डिमांड ना करके खुद से सेल्फ स्टडी कर दिया। पर ड्रॉपर होने के बाद कब मैं सो रहा हूँ, कब मैं उठ रहा हूँ, कब क्या कर रहा हूँ, कुछ कोई शेड्यूल नहीं था मेरे पास। परंतु इसी बीच में एक फेमस यूट्यूबर हैं फुकरा इंसान, जो आप उन्हें बिग बॉस में देखा था, रनर अप रहे हैं, उनके जो मैनेजर है जासूस, उनसे मेरी दोस्ती हो जाती है और मैं धीरे धीरे कंटेंट क्रिएशन के फील्ड में भी आ जाता हूँ। हमने उनके साथ दो तीन वीडियोस करी, पर मैं एक साथ एक दिन उनका शूट लोकेशन छतरपुर था और मैं रास्ते मेट्रो से आ रहा था, तो IIT गेट है वहाँ पे वो लेने आए थे हमें। मैं IIT स्टेशन पे उतरा, एक तरफ से मुझे जब मैं कैंपस में मैंने एंटर किया तो मेरे को गूस बूम्स आ गए थे। उसके बाद मैंने सोचा, मैंने वो वीडियो उस दिन लास्ट शूट करी, फिर मैंने उनसे कह दिया कि अब मेरा जब JEE में सिलेक्शन हो जाएगा तो उसके बाद ही अगले वीडियो शूट पे आऊँगा। फिर ला मई में हमारा ट्वेल्थ का रिज़ल्ट आया था और फिर उसके बाद दो तीन महीने दादी की डेथ हो गई थी तो उसमें चले गए थे और दो तीन महीने ऐसे ही कब उठ रहा हूँ क्या कर रहा हूँ कुछ पता ही नहीं चला था। तो मेनली मेरे पास चार महीना बच गया था, जनवरी अटैम्प्ट में वो था। उसी time Shark Tank India season two ने अपना रजिस्ट्रेशन ओपन करा और जैसे रजिस्ट्रेशन करा, मैंने सोचा एक मेरे पास मौका है, मैं एक ट्राई लास्ट मारता हूँ। मैंने रजिस्ट्रेशन किया, उनके फोर ऑडिशन राउंड थे, फर्स्ट सेकंड थर्ड मैंने सारे कंप्लीट किए। और फोर्थ राउंड मेरे घर के बगल द्वारका में ही वेलकम होटल में हो रहा था, जो इन पर्सन ऑडिशन था। मैंने वहाँ पे भी मैं वहाँ पर भी सेलेक्ट हो गया और फिर मुझे मौका मिला फाइनली दिसंबर में मुंबई जाके शूट करने का। पर जैसे ही दिसंबर आया तो जनवरी में मेरा JEE का अटैम्प्ट था, तो मेरे पास दो रास्ते थे, या तो मैं टीवी पे चला जाऊँ या फिर अपने JEE को कंटिन्यू करूँ, क्योंकि वो एक लास्ट क्रूशियल महीना होता है जहाँ पे ये डिसाइड हो सकता है कि आपकी रैंक क्या आएगी। तो मैंने शार्क टैंक इंडिया सीज़न टू को स्किप कर दिया। जब मेरी दादी की डेथ हो गई थी तो मैं वापस आया, तो एक दिल्ली गवर्नमेंट का स्कीम था, जय भीम प्रतिभा विकास योजना। उसके थ्रू जो JEE की तैयारी करना चाहते हैं उनको फ्री कोचिंग्स दिया जाता था। तो मैंने उसमें अप्लाई करा और मेरा सिलेक्शन हो गया। तो मेरे जनकपुरी में एक कोचिंग है, वहाँ पे उन्होंने मुझे डाल दिया गवर्नमेंट के थ्रू। मेरी सारी फ़ीस वही दे रहे थे। पर वो अभी जब से हमारे माननीय शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया जी जेल गए थे, उसके बाद से उसको थोड़ा रोक दिया गया था। पर वो कोचिंग्स वाले अपनी तरफ से ले रहे थे कि अगर आगे जाके चल गया तो हम गवर्नमेंट से वो फ़ीस ले लेंगे कि हमने बच्चे तो ले ही रखे हैं। एक मंथ मैं कोचिंग गया, पर मुझे वहाँ पे फिर पता चला कि मैं एक अकेला नहीं हूँ जो इसकी तैयारी कर रहा हूँ। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं, कोई कोई एन टी एस सी टॉपर है, कोई ये है। जब वहाँ पे वीकली टेस्ट होते थे तो मेरे काफ़ी कम मार्क्स आते थे, काफ़ी कम मार्क्स आते थे मेरे टेस्ट्स में। मैं घर से उठ रहा हूँ, कोचिंग जा रहा हूँ, घर आ रहा हूँ, ये भी काफ़ी दिन रिपीट हुआ। पर जैसे एक महीना हो गया, उसके बाद कोचिंग्स वालों ने मेरे से बोल दिया कि गवर्नमेंट ने ये स्कीम अप्रूव नहीं किया है, आपको फिफ्टी थाउजेंड देना पड़ेगा, इसके बाद आप अपनी क्लासेस कंटिन्यू कर पाओगे। तो फ्री था इसीलिए तो मैं आया था। अब मैं अपने पेरेंट्स को नहीं बोल सकता था, तो इसकी वजह से मैंने क्लास डिसकंटिन्यू कर दिया और घर पे अपने शेड्यूल को फॉलो करने लगा। और चार महीने में मैंने काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन करी। जो मेरे टॉपिक्स 11th ट्वेल्थ में हुए थे उन पे मैंने पॉलिश करा और अभी मेरे पास थोड़ा टाइम बचा हुआ था तो मैंने नए चैप्टर्स भी पढ़े। और मैंने एक मैथ एंड गो की सीरीज़ लगाई थी जहाँ पे वो काफ़ी हाई मार्क्स वाले से लोअर मार्क्स वाले के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस करवाते थे और वो हमें शीट भी दिया था। तो मैंने उस शीट वाइज अपनी प्रिपरेशन, उस चैप्टर वाइज मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट करी थी। तो हाईएस्ट जो चैप्टर्स होते हैं उससे लोवेस्ट चैप्टर की वो शीट थी, किस किस चैप्टर से सबसे ज़्यादा मार्क्स आते हैं। तो मैंने जो तीनों सब्जेक्ट के कम से कम दस दस चैप्टर, तीस चैप्टर तो अच्छे से कर लिए थे, उसमें से हाईएस्ट टू मॉडरेट था।
और जो ईजी चैप्टर्स थे वो तो हमारे 11th ट्वेल्थ में हो ही चुके थे। नवंबर तक मेरी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी हो गई थी और यही दस दिसंबर का जब महीना आया तब शार्क टैंक इंडिया वालों ने मुझे बुलाया। पर अब मैंने JEE को चूज़ किया है तो मैंने सारे एक्सक्यूज़ हटा दिए, चाहे वो टीवी पे आने का हो, चाहे फुकरा इंसान जी के साथ वीडियो शूटिंग करने का हो। मैंने सबको एक साइड कर दिया और मैंने JEE पे ही फोकस किया। मेरा JEE जनवरी में हुआ, 24 तारीख शायद डेट थी, और मैं उस दिन काफ़ी नर्वस सेंटर पे गया था। वहाँ पे और भी बच्चे मिले जो कह रहे थे हमारे साथ भी थोड़ा यही फ्लक्चुएशन हुआ था। मैं पहला एक ऐसा ड्रॉपर था जिसने ड्रॉप इसलिए लिया था कि वो JEE की तैयारी कर पाए। मैंने 12th में JEE नहीं दिया था, पर मुझे पता था कि मेरे को इंजीनियरिंग करनी है तो कंप्यूटर साइंस में करनी है और इंजीनियरिंग JEE के थ्रू ही होती है। तो मैंने JEE की प्रिपरेशन स्टार्ट करी थी और आज वो दिन था और एक सेंटर वाला दिन था। मेरे को वो पूरा नॉस्टैल्जिया हो गया, पूरा वो चीज़ें माइंड में रिवाइंड हो गई कि कैसे मैंने चीज़ें शुरू करी और आज पेपर देने जाना हूँ। अगर आज मैंने नहीं किया तो मेरी वो वीडियो जो मेरे रिश्तेदार देख चुके हैं, मेरे दोस्त देख चुके हैं, वो मेरे पे क्या बोलेंगे। आधा गेम आपका JEE पे वहीं ख़त्म हो जाता है जब आप अपने आप को समझा लेते हो कि हाँ ठीक है हम कर लेंगे, क्योंकि उस दिन अपने आप को पैनिक नहीं करना होता है। मैंने वहाँ पे पापा के साथ गया था, उन्होंने जूस पिलाया और फिर उसके बाद मैं JEE देने चला गया। अब क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना भी एक अपनी स्किल है। सबसे पहले मुझे जो टॉपिक्स आते थे सबसे बढ़िया से, मैंने उन क्वेश्चन को चूज़ किया उन सब में से और उन्हें सॉल्व किया। अप्रॉक्स उसमें से मेरे thirty to forty percent paper attempt हो चुका था और बाकी का जो बचा था जो ईजीएस में, उसमें तो सिर्फ फार्मूला प्लग इन करना था कुछ में, तो वो तो काफ़ी आसानी से हो गया। मतलब मेरा पेपर काफ़ी अच्छा गया। जब मैं सेंटर से आया, मुझे बाहर भी बहुत सारे बच्चे मिले, उनसे बात किया तो उन्होंने बोला कि हाँ पेपर थोड़ा टफेस्ट साइड की ओर ही था। तो मुझे सिर्फ अकेला ही महसूस नहीं हुआ कि मेरा पेपर थोड़ा सा वैसे नहीं गया जैसे मैं सोच के आया था। पर अब फिर उसके बाद रिज़ल्ट आता है। रिज़ल्ट में जैसे कि मैंने बताया मैथ्स मेरा सबसे वीक था, तो मेरे उसमें ही 99 परसेंटाइल बने थे, क्योंकि मैंने उसमें सबसे ज़्यादा मेहनत कर ली। और मेरी गलती ये हो गई कि मैंने मैथ्स को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दे दी, फिजिक्स केमिस्ट्री को नहीं दी। तो मेरे फिजिक्स केमिस्ट्री में 94 94 ऐसे दोनों में आए थे। तो मेरी जो ओवरऑल परसेंटाइल बनी थी 97.76 परसेंटाइल बनी थी। उसके बाद मैं अप्रैल अटेम्प्ट की तैयारी करने लग गया और उसके साथ ही एडवांस की तैयारी करने लग गया। आपसे मैं ये कहना चाहूँगा कि आप सबसे पहले अपने फर्स्ट अटेम्प्ट पे ही फोकस करें, क्योंकि मेरे जब सेकंड अटेम्प्ट मैंने दिया उसमें मैंने पहले अटेम्प्ट से ज़्यादा ही स्कोर करा, पर सेम परसेंटाइल बनी। तो अगर आप फर्स्ट अटेम्प्ट में अगर थोड़ा कम भी मार्क्स लाएंगे तो उस पर ज़्यादा परसेंटाइल बनेगी, क्योंकि फ़र्स्ट अटैम्प्ट में कंपटीशन थोड़ा कम होता है, क्योंकि सब बच्चे यही सोचते हैं कि मैं सेकंड अटैम्प्ट में कर लूँगा। अब जैसे ही मेरा अप्रैल अटैम्प्ट ख़त्म हुआ तो JEE mains का ओवरऑल रिज़ल्ट आया। 11 लाख से ज़्यादा बच्चों ने अपीयर करा था और 11 लाख बच्चों में से मैंने 25,819 ऑल इंडिया रैंक सिक्योर्ड करा। और मैं जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आता हूँ, तो मेरा जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी रैंक 3900 था। अब इसके बाद मैंने एडवांस दिया। अब मेरे एडवांस में अच्छा हुआ नहीं तो मैंने अपना काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट कर दिया। आप जानते होंगे कि D T U N S U T में एडमिशन लेने के लिए जैक काउंसलिंग होती है। मैंने जैक काउंसलिंग भरी, मैंने जोसा काउंसलिंग भी भरी और मैंने हमारे दिल्ली में एक same as D T U N S U T की तरह गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी है, जिसके जी जी एस I P U खुद की काउंसलिंग होती है, वो भी भर दी। मैंने तीनों भर दी। मुझे जोसा में ट्रिपल I T Bhubaneswar में फ़र्स्ट राउंड में ही और कंप्यूटर इंजीनियरिंग मिल गया। पर ये जो काउंसलिंग होते हैं वो सेम डेट्स पे नहीं होते। सबसे पहले जैक काउंसलिंग की रिज़ल्ट आई थी, उसमें मुझे डी टी यू में I T मिल रहा था और एन एस यू टी में मेन कैंपस में सी एस डी एस मिल रहा था। D T U N S U T की फ़ीस काफ़ी हाई है, 2.29 लैक्स। वो मेरी फैमिली अफोर्ड नहीं कर पाई क्योंकि हमें फिर उसके लिए लोन लेना पड़ता और मेरे मम्मी पापा लोन नहीं लेना चाहते थे और मैं भी उन पे एक वो प्रेशर नहीं क्रिएट करना चाहता था। तो हमने जो जी जी एस I P U का मेन कैंपस है U S I C T Dwarka sector 16 में, वहाँ पे मुझे जो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग मिला था, मैंने उसी में एडमिशन लेने का सोच लिया। पर दिक्कत ये आती है कि मैंने 95,000 पहले जैक दिल्ली को दे दिए, 60,000 मैंने जी जी एस I P U में दे दिया। और जब जोसा का रिज़ल्ट आया था उसमें भी 35,000 देने पड़ते हैं। तो मैंने मम्मी पापा से बोला, मम्मी पापा मुझे 35,000 और चाहिए। तो मम्मी पापा ने बोला मैंने इतना भी तो दे दिया, अभी और मैं कहाँ से लाऊं। तो मैंने जोसा काउंसलिंग वहाँ बंद कर दिया और मैं इन दोनों में कंटिन्यू रहा। अब क्योंकि जैक दिल्ली की भी फ़ीस हाई थी तो मैंने जैक दिल्ली के फोर्थ राउंड से विड्रॉ ले लिया, अपने एन एस यू टी के मेन कैंपस का सी एस डी एस का सीट छोड़ दिया। जब I P U का रिपोर्टिंग होता है तो उसी में हमें अपनी पूरी फ़ीस जमा करनी पड़ती है, क्योंकि अब मैंने सेवन क्योंकि मैंने सिक्सटी थाउजेंड तो ऑनलाइन दे दिया था, मेरे को कैश में डिमांड ड्राफ्ट बना के सेवेंटी टू थाउजेंड देना था। और मम्मी पापा के पास पैसे नहीं थे क्योंकि ninety five thousand already JAC Delhi के पास थे, उसको रिफ़ंड होने में एक महीने का प्रोसेस लगता है। तो मेरे मम्मी पापा ने मम्मी पापा ने वो कहीं से अरेंज करे, मेरे को बाद में पता चला था मम्मी ने अपनी ज्वेलरीज कहीं दे दी थी और फिर जैक दिल्ली से जो 95,000 आए थे रिफ़ंड, उससे हमने रिटर्न वो ले लिया था, बेचा नहीं था। तो उससे मम्मी ने 72,000 लेके मुझे दिया था और हमने जी जी एस I P का 1.32 लाख फ़ीस भर दिया था। और आज मैं गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के मेन कैंपस USICT में कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हूँ। तो मैंने अपनी प्रिपरेशन जर्नी से ये सीखा कि प्रॉब्लम्स आपके पास बहुत सारी आएगी, पर उसे अपने प्रिपरेशन में उसके लिए कोई एक्सक्यूज़ नहीं देना, वो सबकी ज़िंदगी में आती है, आपको अपनी प्रिपरेशन चालू रखनी है चाहे कुछ हो जाए। मैंने अपनी कंसिस्टेंसी मेंटेन रखी। उन चार महीनों में मैं thirteen to fourteen hours daily पढ़ता था, चाहे चाचा चाची किसी की बेटी बेटी की शादी हो, मैं कहीं नहीं गया, चार महीने मैं अपने रूम में ही बंद था। और जब मैं चैप्टर्स कर लेता था तो उसके बाद मैं उसके मॉक टेस्ट देता था। मॉक टेस्ट के जो रिज़ल्ट आते थे, मैंने देखा कौन सा क्वेश्चन मुझे नहीं आता था और वो कौन से टॉपिक्स थे। तो इसके तो दो तरीके हैं, या तो आप पूरे उस चैप्टर को दोबारा पढ़ो या उसके वन शॉट देखो, ये तरीका पहला है। पर एक यूट्यूब पे टीच आईआईटीएन है निशांत जिंदल, उनसे मैंने ये चीज़ सीखी थी कि टीचर पे निर्भर रहना छोड़ दो और बुक से खुद पढ़ लो या फिर यूट्यूब पे उसके सब टॉपिक के वीडियोस देख लो। तो मैं वही सब टॉपिक्स के वीडियो देख के उस टॉपिक को कर लेता था और उस फिर उसी सब टॉपिक्स के जो वो टॉपिक्स किसी क्वेश्चन में लगते थे तो मैं उसके सवाल करके देखता था क्या मुझे अब आ गया है कि नहीं आ गया। और मैं आपको बताऊंगा शॉर्ट नोट्स ज़रूर बनाना, ये एंड मोमेंट आप पे आपको रिवीजन के लिए बहुत काम आएंगे। तो मैं लास्ट में यही कहना चाहूँगा कि JEE हो या ना हो वो एक अलग बात है, पर अगर आपने इसमें अपने असली सच्चाई वाले एफर्ट्स मारे हैं तो आप अपनी ज़िंदगी में कहीं भी अगर कुछ भी करोगे तो वहाँ ज़रूर फोड़ोगे।